हेलो बच्चों, कैसे हैं सभी? तो उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी घर पर। तो आज का जो सेशन है, इस लेक्चर में हम लोग कणों का निकाय एवं घूर्णन गति पर ही पूरा ध्यान देने वाले हैं, क्या होता है ये। तो इसके लिए हम थोड़ा सा एक इस पे थोड़ा सा ध्यान देंगे। ये एक मेरे पास फोम का टुकड़ा है, ठीक है। इस फोम के टुकड़े को अगर देखें तो अभी इसका आकार देख पा रहे हैं कि कितना बड़ा है। इसको मैंने फोल्ड कर दिया, ठीक है, अब ये छोटा हो गया। इसको मैंने फिर से फोल्ड कर दिया, छोटा हो गया, फिर से फोल्ड किया और छोटा, मतलब इसको मैं फोल्ड करके अपनी जेब में आराम से रख सकता हूँ या मुट्ठी में बंद कर सकता हूँ। लेकिन यही काम क्या मैं इसके साथ कर सकता हूँ, मोबाइल के साथ में? मोबाइल को मैं फोल्ड करके अपनी मुट्ठी में बंद कर सकता हूँ, ठीक है, बताओ, नहीं हो सकता। ऐसे ही मैं क्या इस इसी काम को इसके साथ में कर सकता हूँ? ये भी बड़ा मुश्किल काम है, ठीक है, नहीं हो पाएगा यार, मुझसे तो नहीं हो पाएगा। आप बताइए कि आपसे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। तो कुछ ऐसे पदार्थ हम लोग देखते हैं अपने चारों ओर, अपने आसपास, जिनको आसानी से थोड़ा सा भी अगर हम बल लगा दें तो उसमें विकृति आ जाती है। क्या जाती है? विकृति आ जा, आ जाती है। इसका तात्पर्य क्या है कि अगर हम कुछ ऐसे पदार्थ देखें जिसमें जो उनके अंदर जो कण हैं, ठीक है, वो परिवर्तित हो जा रहे हैं, उनकी बीच की दूरी परिवर्तित हो जा रही है, कम हो जा रही है, तो वो विकृत निकाय कहलाते हैं। निकाय मतलब कणों का एक समूह। वहीं दूसरी ओर अगर हम देखें, जैसे इसको मैंने अभी बताया, इसका एग्जाम्पल दिया, इसका उदाहरण दिया, तो इसको अगर हम देखें तो कुछ ऐसे निकाय भी हैं जिनके कणों के बीच की दूरी परिवर्तित हो ही नहीं रही है, ठीक है। तो ऐसे निकायों को या ऐसे पिंडों को, ऐसी वस्तुओं को क्या कहते हैं? दृढ़ पिंड कहते हैं। तो दृढ़ पिंड एक ऐसा पिंड होता है जिसके अवयव कण की अवस्था में भी अपनी सापेक्ष स्थिति बनाए रखते हैं। सापेक्ष स्थिति का तात्पर्य यह हो गया कि एक इसके अंदर का कण ये है, पहला कण ये हो गया और दूसरा कण ये हो गया। इनको आप कुछ भी कर लीजिए, जैसे मैं अभी अगर आपको समझाऊं तो ये हम यहाँ पे एक पॉइंट यहाँ पे देख लीजिएगा कि यहाँ पे एक पॉइंट है, मान लीजिए एक पॉइंट यहाँ पे है। इन दोनों पॉइंट को आराम से, इन दोनों बिंदुओं को देखिए, मैं इसको पूरा घुमा रहा हूँ, इस तरीके से भी घुमा दिया मैंने। क्या ये दोनों बिंदु की स्थिति परिवर्तित हो रही है? सापेक्ष स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। तो ऐसे ही पिंडों को क्या कहते हैं हम? दृढ़ पिंड कहते हैं। समझ में आ गया? तो इसकी परिभाषा आप नोट कर सकते हैं। दृढ़ पिंड एक ऐसा पिंड होता है जिसके अवयव कण की अवस्था में भी अपनी सापेक्ष स्थिति बनाए रखते हैं, या फिर हम ये कह सकते हैं कि कणों के जो बीच की दूरी है वो परिवर्तित नहीं होती है। तो ऐसे पिंडों को दृढ़ पिंड कहा जाता है। अब कुछ आ, ये फोटो आप देख रहे होंगे आपके सामने, एक ये क्या है, एक लकड़ी का टुकड़ा है या एक रॉड है, जो कि क्या हो गई, इसमें जब हमने कुछ वजन लटकाया, कुछ इसमें द्रव्यमान लगाया, भार लगाया, तो आप देखेंगे कि द्रव्यमान या बाहर लटकाने पर ये क्या हो गया, मुड़ गया, ठीक है, ये इस तरीके से मुड़ गया। अभी ये पेन ही देख रहे हो आप, ये तो नहीं मुड़ रहा है, लेकिन ये मुड़ गया। तो ये अगर मुड़ गया तो इसको हम क्या कहेंगे, ये एक विकृत पिंड है। क्या है ये? एक विकृत पिंड। वही दूसरी ओर एक आपके पास और दूसरी एक छड़ है, इस छड़ पर भी आपने दोनों तरफ वजन लटकाया, दोनों तरफ बाहर लटकाया। अब इसको एक पॉइंट पे यहाँ पे क्या कर दिया, एकदम फिक्स कर दिया, ठीक है। तो आप देखेंगे इस पर फिक्स करने के बाद भी ये क्या हो गया, अपनी अपनी जो शेप है, अपना जो आकार है, इसमें कोई भी विकृति नहीं आने दे रहा है। इसका मतलब ये कौन सा पिंड है, इसको बोलते हैं दृढ़ पिंड, ठीक है। तो दृढ़ पिंड हमने इसकी परिभाषा देखी, क्या होगा, दृढ़ पिंड एक ऐसा पिंड होता है जिसके अवयव कण की अवस्था में भी अपनी सापेक्ष स्थिति बनाए रखते हैं, तो उनको हम दृढ़ पिंड कहते हैं, ठीक है। अभी कुछ क्वेश्चंस हम देखते हैं, जैसे एक प्रश्न आता है कि लकड़ियों की एक छह छड़ों का एक हमने फ्रेम बना दिया। अब छड़ों को इस प्रकार से हमने एक दूसरे से जोड़ा कि वो उनको अलग नहीं किया जा सकता, वो घूम नहीं सकती है बिल्कुल भी। तो क्या ये जो निकाय हमने बनाया है ये निकाय दृढ़ पिंड होगा? तो इसका उत्तर क्या होगा, हाँ, यह निकाय यह निकाय दृढ़ पिंड होगा, ठीक है, यह निकाय दृढ़ पिंड होगा। क्यों? क्योंकि इसमें जो बिंदु हैं, जो कण है, वो अपनी स्थिति, सापेक्ष स्थिति परिवर्तित नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए ये निकाय क्या होगा, एक दृढ़ पिंड होगा। वहीं दूसरी ओर एक रेत का ढेर ढेर है हमारे पास, क्या इसको एक दृढ़ पिंड की संज्ञा दी जा सकती है, दृढ़ पिंड माना जा सकता है? तो इसका उत्तर क्या होगा, तो इसका उत्तर होगा नहीं। तो आप अगर रेत के ढेर को देखो तो रेत का ढेर क्या होता है, आप अगर उसके ऊपर थोड़ा सा भी वजन लगा दो तो वो क्या हो जाएगा, नीचे की ओर आ जाएगा, मतलब खिसक जाएगा, है ना। तो वो अपनी सापेक्ष स्थिति परिवर्तित कर लेता है, वो सेम नहीं रखता है, वो अपनी स्थिति परिवर्तित कर लेता है। दो बिंदुओं के बीच की जो सापेक्ष स्थिति है वो परिवर्तित हो जाती है, जिस कारण से वह जो पिंड होगा वो कैसा होगा, एक दृढ़ पिंड नहीं होगा, वो एक विकृत पिंड होगा। समझ में आ गया। वहीं दूसरी ओर कुछ ऐसी बात है, जैसे आप अगर देखोगे कुछ फोटोज हम वगैरह देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे आप देखोगे यहाँ पे एक उंगली पे इसने एक कुल्हाड़ी को एक रख लिया है, ठीक है, एक ही उंगली पर इस कुल्हाड़ी को क्या कर दिया, संकेंद्रित कर दिया है। मतलब आप अगर देखेंगे तो कोई एक ऐसा पॉइंट, कोई एक ऐसा बिंदु है किसी भी वस्तु का जहां पर अगर उसको फिक्स कर दिया जाए, जहां पर अगर थोड़ा सा भी सहारा दे दिया जाए तो पूरी की पूरी जो वस्तु है उसको संतुलित किया जा सकता है।
ठीक है, ऐसे ही आप अगर दूसरी पिक्चर में देखें, पहली पिक्चर में आपने ये देखा, दूसरी पिक्चर में अगर आप देखें तो यहाँ पर ये पत्थर के ऊपर पत्थर लगा के इसको किस तरीके से संतुलित किया गया है। तो इसके संतुलन को अगर हम देखेंगे तो कोई एक ऐसा बिंदु है जहां पर इस पर एक वजन लगाकर क्या किया गया है, इसको पूर्ण रूप से संतुलित किया गया है। तो इस घटना को हम समझने के लिए किसको पढ़ेंगे, किसका अध्ययन करेंगे, द्रव्यमान केंद्र का अध्ययन करेंगे। तो द्रव्यमान केंद्र क्या होता है? किसी भी पिंड या पिंडों के निकाय का वह बिंदु जहां उस पिंड या पूरे के पूरे निकाय का संपूर्ण द्रव्यमान केंद्रित माना जा सकता है या उसके द्रव्यमान को निहित माना जा सकता है, तो उस बिंदु को क्या कहते हैं, द्रव्यमान केंद्र कहते हैं। द्रव्यमान केंद्र जैसा कि नाम से भी स्पष्ट हो रहा है, केंद्र अर्थात वह बिंदु जहां पर संपूर्ण द्रव्यमान केंद्रित हो, तो उस बिंदु को क्या कहते हैं, द्रव्यमान केंद्र कहते हैं। अब इस पे हम कह सकते हैं कि इस बिंदु के सापेक्ष जो पिंड का या फिर निकाय का जो द्रव्यमान है, संपूर्ण द्रव्यमान है, वो समान रूप से वितरित रहता है। ठीक है, समान रूप से पूरे के पूरे वस्तु में वितरित रहता है, इसीलिए इस बिंदु को द्रव्यमान केंद्र कहा जाता है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया होगा द्रव्यमान केंद्र से संबंधित। जैसे अभी आप मेरे पास, मेरे हाथ में ये पेन देख रहे हैं, इस पेन को अगर मैं मान लीजिए किसी एक टिप पर ले जाकर इस तरीके से संकेंद्रित कर दूं, ठीक है, इस टिप पर ये क्या हो गया, बिल्कुल एकदम फिक्स हो गया। तो आप ये कहेंगे कि ये जो बिंदु है, ये बिंदु इसका क्या है, द्रव्यमान केंद्र है। बात समझ में आ गई। ऐसे ही आप अगर देखें इसको, इसको मैं किसी भी एक बिंदु पर ले जाकर फिक्स कर दूं तो आप ये कहेंगे ये जो इसका बिंदु है ये इसका द्रव्यमान केंद्र है। तो द्रव्यमान केंद्र किस तरफ अधिक होता है, किस तरफ कम होता है, तो आपने अगर देखा होगा द्रव्यमान केंद्र जहां पर वजन ज्यादा होगा उस ओर खिसक जाता है द्रव्यमान केंद्र उस पूरे के पूरे निकाय को संतुलित करने के लिए। तो वजन जिस ओर ज्यादा होगा द्रव्यमान केंद्र उस ओर खिसक जाता है। ठीक है, कुछ पिक्चर्स हम ये भी देख लेते हैं, जैसे आप देखेंगे कई सारे बिंदु हैं। निकाय, मैंने बताया कि निकाय क्या होता है, कणों का एक समूह होता है। तो आपके सभी के घरों में पंखे चल रहे होंगे आजकल, तो पंखों में आप देखेंगे तो हम अगर दो तीन कण इस तरीके से मान लें, ये पंखा है, इस पंखे की एक, इस पंखुड़ी में एक हमने क्या ले लिया, इस तरीके से कुछ कण मान लिए कि इसमें कई सारे कण होंगे, लेकिन हमने कुछ पॉइंट, कुछ कण को ही हमने यहाँ पे क्या दर्शाया है। तो ये पहला कण हो गया, ये दूसरा कण हो गया, ये तीसरा कण हो गया। ठीक है, अभी इसके अगर पोजीशन को देखेंगे, इसके अगर गति को देखेंगे तो ये गति कुछ इस तरीके से कर रहा होगा। ठीक, ये वाला दूसरा वाला जो कण है वो भी इस तरीके से गति कर रहा होगा इसके चारों ओर, समझ में आ गया। तीसरा वाला भी इसके चारों ओर इस तरीके से गति कर रहा होगा। लेकिन आप ये अनुभव करेंगे कि ये सभी जो हैं वो केंद्र से अलग-अलग दूरियों पर है। केंद्र से, ये जो केंद्र है इसका, इस केंद्र से अलग-अलग दूरियों पर है। ये मान लेते हैं आर वन दूरी पर है, ये मान लेते हैं are to दूरी पर है, और तीसरा वाला आर थ्री दूरी पर है। तो ये सभी जो है केंद्र से अलग-अलग दूरियों पर हैं। अलग-अलग दूरियों पर होने की वजह से क्या ये समान समय में समान दूरी तय करेंगे?
अगर कोई अलग अलग दूरी पर है तो क्या वो समान समय में समान दूरी तय कर पाएगा? जैसे एक उदाहरण के लिए हम ले लेते हैं, आप सूर्य परिवार को देखिए, सोलर मंडल, सौर सौर मंडल को देखिएगा तो ये सूर्य अगर है, इस सूर्य के चारों ओर कई सारे ग्रह चक्कर लगाते हैं, तो ये हमारी पृथ्वी भी है, इसके चारों ओर दूसरा अगर हम देखेंगे तो पृथ्वी के बाद आपका मंगल आ जाता है, तो बुध मंगल पृथ्वी इस तरीके से चलता है, ठीक है। तो क्या इनकी स्थितियां, शुक्र और फिर उसके बाद शुक्र आ जाता है, तो क्या इनकी स्थितियां अलग अलग हैं? बिल्कुल हाँ, अलग अलग हैं। क्या इनकी सूर्य से दूरी अलग अलग है? बिल्कुल दूरी अलग अलग है। क्या इनके आवर्तकाल एक ही है? तो यहाँ पे प्रश्न जो आता है, आवर्तकाल एक नहीं है, सबके आवर्तकाल अलग अलग हैं। लेकिन दृढ़ पिंड में क्या होता है, आप इस पंखुड़ी को अगर देखेंगे तो ये क्या है, एक दृढ़ पिंड है। तो इस दृढ़ पिंड में आपका जो बिंदु होगा वो इस बिंदु में हम देखेंगे तो हर एक बिंदु दूसरे के साथ में सापेक्ष दूरी बनाए रखेगा, क्योंकि हमने दृढ़ पिंड पढ़ा है कि सापेक्ष दूरी परिवर्तित नहीं होती है। अगर सापेक्ष दूरी परिवर्तित नहीं हो रही है तो इसकी जो डिस्टेंस है, चाहे वो कितने भी मोशन करता रहे, कितने भी चक्कर लगा ले, इनके बीच की दूरी परिवर्तित नहीं होगी। तो यहां से पुनः यहां पर आने पर इसने कुल कितना विस्थापन किया, तो हम यहाँ पे अगर कोणीय विस्थापन इसका निकालें तो इसका कोणीय विस्थापन कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा यहाँ पे 360 अंश का, मतलब 2 पाई, ठीक है। ये 360 अंश इसका क्या हो गया, कोणीय विस्थापन हो गया। इस कोणीय विस्थापन ठीक दूसरे वाले के लिए कितना होगा, दूसरे वाले के लिए भी 2 पाई होगा, तीसरे वाले के लिए कितना होगा, 2 पाई ही होगा, क्योंकि पूर्ण रूप से वही आ रहा है। अभी ये वाला पिंड मान लेते हैं कि 2 सेकंड में इसने पूरा एक चक्कर लगा लिया, तो दूसरा वाला भी 2 सेकंड में ही तो आएगा, तीसरा वाला भी 2 सेकंड में आएगा, चौथा वाला भी दो, दो सेकंड में आएगा। तो ये जो पिंड हैं, ये सभी जो कण हैं, वो एक ही बिंदु के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है, और सभी समान समय में अपनी समान कोणीय विस्थापन कर रहे हैं। तो ऐसे गति को क्या कहते हैं, घूर्णन गति कहते हैं। इसकी परिभाषा अगर आप नोट करना चाहें तो कर सकते हैं। जब कोई वस्तु अपने अक्ष के चारों ओर घूमती है तो उसकी जो गति होती है वो घूर्णन गति होती है। जैसे अभी आपने छत का पंखा देखा है, चक्की के पाटों की गति है, लट्टू की गति है, ये सभी जो होती है वो घूर्णन गति होती है। जैसे आपने कार ड्राइव की होगी तो कार का जो स्टीयरिंग होता है वो भी तो क्या करता है, घूर्णन गति करता है, ठीक है। उसके सारे पिंड, सारे जो कण हैं वो एक साथ ही तो गति करते हैं। ऐसा थोड़ी है कि आपने इधर से घुमाया तो इधर वाला घूम ही नहीं रहा है, तो वो भी घूमेगा साथ में, ठीक है। जो पृथ्वी है, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घूर्णन गति करती है, जिसकी वजह से दिन रात होते हैं, ठीक है। तो इसका भी ये घूर्णन अक्ष हो गया और इसके चारों ओर ये घूमती है। तो घूर्णन गति क्या होती है, जिसमें निकाय के सभी कण समान दूरी तय करते हैं या समान कोणीय विस्थापन करते हैं तो इस प्रकार की गति को घूर्णन गति कहते हैं। किसी अक्ष के चारों ओर निकाय के कण समान कोणीय विस्थापन करें तो इस प्रकार की गति क्या होगी? घूर्णन गति कहलाएगी। अब इसमें टाइम समान है समान है और जो विस्थापन है, कोणीय विस्थापन, वो भी समान है। तो कोणीय वेग भी इसका क्या होगा? ओमेगा, कोणीय वेग कितना होगा? समान ही होगा, टू पाई अपॉन टी, ये कोणीय वेग हो गया, ठीक है। कोणीय वेग कितना हो गया? टू पाई, ये कोणीय विस्थापन बट्टा समय, तो कोणीय विस्थापन टू पाई और समय, तो ये क्या हो गया? इसका कोणीय वेग हो गया। अब लेकिन रेखीय वेग के बारे में आपका क्या कहना है? तो रेखीय वेग इसका अगर हम देखेंगे तो रेखीय वेग क्या होगा? इसका परिवर्तित होगा, ठीक है। देखते हैं कि रेखीय वेग किस तरीके से परिवर्तन में आ रहा है। तो रेखीय वेग होता है v बराबर कितना? R into omega, ये है रेखीय वेग बराबर होता है विस्थापन गुणा कोणीय वेग, ठीक है, ऐसे निकाल सकते हैं। या रेखीय वेग बराबर होता है क्या? कुल विस्थापन बट्टा समय, ठीक है। तो इस तरीके से निकालेंगे, कुल विस्थापन क्या हो गया? टू पाई आर, ये हो गया, और समय कितना लिया उसने? टी। तो आप कह सकते हैं कि v जो है वो किस पर निर्भर कर रहा है? R पर निर्भर कर रहा है। मतलब आप अगर देखेंगे तो पहले वाले की जो त्रिज्या थी वो कम थी, दूसरे वाले की थोड़ी सी ज्यादा थी, तीसरे वाले की ज्यादा थी। तो इसमें जो वेग होगा पहले वाले का कम होगा, दूसरे वाले का वेग उससे ज्यादा होगा, तीसरे वाले का वेग और ज्यादा होगा। तो ये कण जैसे जैसे दूरी बढ़ती रहेगी चौथे वाले का और ज्यादा होगा, जैसे जैसे इनकी दूरियां बढ़ती रहेंगी वैसे वैसे वेग इनका रेखीय वेग ज्यादा होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ, मेरे से एक, एक मीटर की दूरी पर दूसरा है, मैं उससे कहूँ कि भाई तुझे भी घूमना है। तीसरी, एक दो मीटर की दूरी पर तीस, दूसरा है, तीन मीटर की दूरी पर तीसरा है, मैं उनसे कहूँ, सबसे कहूँ कि भाई तुम सबको दस सेकंड में यहाँ पे घूम के आना है। तो अब क्या होगा कि मेरे से एक मीटर की दूरी पर जो है वो तो कम दूरी, कम आराम से चलेगा, उससे दूसरे दो मीटर की, मुझसे दो, दो मीटर की दूरी पर जो है वो थोड़ा सा तेज दौड़ेगा, और मुझसे तीन मीटर की दूरी पर जो है वो और तेज दौड़ेगा, तब जाके वो समान समय में यानी कि दस सेकंड में अपना जो तय है, निर्धारित पथ है, उसको तय कर पाएंगे, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे घूर्णन गति कहते हैं, जिसमें कोणीय वेग समान होता है किंतु रेखीय वेग अलग-अलग होता है। सभी जितने भी कण हैं, निकाय के जितने भी कण हैं, उन सभी का रेखीय वेग अलग-अलग होता है किंतु कोणीय वेग सबका क्या होता है? समान होता है। तो इस प्रकार की गति को क्या कहते हैं हम?
घूर्णन गति कहते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये जो कणों का निकाय एवं घूर्णन गति है, इसके कुछ जो हमने टॉपिक डिस्कस किए हैं ये आपको समझ में आ गए होंगे। तो शेष हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। धन्यवाद।